सभी साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आरपीएफ कांस्टेबल की भर्ती के बारे में। आप सभी को पता है कि एसआई के एप्लीकेशन फॉर्म स्टेटस जारी हो गए, साथ ही में आपकी जो एग्जामिनेशन डेट है वो ऑफिशियल भी आ चुकी है, लेकिन कांस्टेबल की जो एग्जामिनेशन डेट है वो अनऑफिशियल तो जारी हो चुकी है और साथ ही में कैंडिडेट वेट कर रहे हैं इसके एप्लीकेशन स्टेटस का, जिससे ये क्लियर हो पाए कि भाई हमारा एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट होगा भी या नहीं। तो वीडियो को ध्यान से जरूर देख लेना, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और पूरी जानकारी आपको देते हैं। साथ ही में जो बच्चे किसी भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि आपका आरआरबी हो गया, आरपीएफ हो गया या अन्य कोई भी एग्जामिनेशन हो गया, उनके लिए बता दें कि टेस्ट बुक पे आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी सेल यहाँ पे आने वाली है, जो कि दिवाली धमाका आप सभी के लिए रहने वाली है। इसमें आपको बता दें कि सिलेक्शन वाली दिवाली यहाँ पे आप सभी के लिए सेल स्टार्ट होने वाली है, जिसमें आप सभी देख सकते हैं कि ये जो आपका ऑफर रहेगा वो 29 अक्टूबर से लाइव हो जाएगा। और इसमें आप सभी को बता दें कि यहाँ पे प्राइस ड्रॉप आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें आप टेस्ट बुक पास प्रो यहाँ पे ले सकते हैं। वन ईयर का टेस्ट बुक पास प्रो आप सभी को मिल जाएगा, जिसके लिए आपको कूपन कोड यूज करना होगा SDR, और इसका डिस्काउंट लेने के लिए आपको यही कूपन कोड यूज करना है, जिससे कि आपको ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट मिल पाए। और इसका जो प्राइस रहने वाला है वो बहुत ही बेहतरीन प्राइस रहने वाला है। तो आप सभी को मैं एक बार क्लियर कर दूं कि 29 तारीख से रात को 12 बजे से इसकी जो सेल होगी वो लाइव हो जाएगी। तो सभी बच्चे जो भी टेस्ट बुक का पास लेने वाले हैं वो इस सेल में जरूर ले लेना, क्योंकि आपको बहुत ही कम प्राइस देखने के लिए मिलेगा। तो लिंक आप सभी को मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप इसके लिए एनरोल कर पाएंगे। तो सभी बच्चे जरूर से इसका ले लेना, जो भी टेस्ट बुक का लेने का प्लान कर रहे हैं उनके साथ इस वीडियो को शेयर भी कर देना। आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे दो चीजें आप सभी की क्लियर करते हैं। सबसे पहली अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपकी जो दिक्कत है वो है मेन के कांस्टेबल का जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो कब जारी होगा। अब यहाँ पे रिसेंटली आपने देखा होगा कि आरआरबी ने यहाँ पे जो अपना अपना रिवाइज नोटिस जारी जारी कर दिया है, जिसमें आपने देखा होगा एग्जामिनेशन डेट डेट में कुछ चेंजेस आपको देखने के लिए मिले हैं, जिसमें अगर आप आरपीएफ एसआई की डेट देखोगे तो 2 दिसंबर से लेकर 12 दिसंबर तक की आपकी डेट हो गई है, जबकि पहले अगर आप सब इंस्पेक्टर की डेट देखोगे तो 2 दिसंबर से 5 दिसंबर थी। केवल तीन डेज में ये एग्जामिनेशन कंप्लीट करवा रहे थे, क्योंकि एप्लीकेशन फॉर्म कितने रिजेक्ट होंगे कितने एक्सेप्ट होंगे उसके अकॉर्डिंग भी ये चीजें चेंजेस होती हैं। अभी जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसके अकॉर्डिंग क्योंकि स्टेटस जारी हो चुका है और आप सभी को पता है कब जारी हुआ था, 30 सितंबर को यह जारी हो गया था। अब आप ऐसे समझो कि यहाँ पे 2 दिसंबर से आपके एग्जामिनेशन और 30 सितंबर को आपका ये स्टेटस यहाँ पे जारी कर दिया, तो यहाँ पे लगभग इन्होंने दो महीने पहले आपका स्टेटस जारी किया है। हालांकि जो एसआई के फॉर्म है वो कांस्टेबल के कंपैरेटिवली कम है, तो ये भी सारी चीजें डिपेंड करती हैं। तो यहाँ पे इनके फॉर्म ज्यादा हैं तो इसलिए टाइम भी ज्यादा लग रहा है। लेकिन मैं आप सभी को ये पॉइंट एकदम से क्लियर कर देना चाहता हूं कि जो कांस्टेबल वाला एग्जामिनेशन है इसके एप्लीकेशन स्टेटस के बारे में कि यहाँ पे कब तक जारी हो जाएगा।
तो आप सभी को बता दें लगभग 15 नवंबर तक ये जो चीजें हैं वो आपके लिए ऑफिशियली जारी कर दी जाएंगी और फाइनल स्टेज में ये पूरा प्रोसेस चल रहा है जिसमें ऑलमोस्ट सभी जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म है उनकी स्क्रूटनी लगभग हो चुकी है, बिल्कुल फाइनल स्टेज में आके वो काम है और लगभग ये 15 नवंबर तक जो प्रोसेस होगा पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म स्टेटस है वो 15 नवंबर के लगभग जारी कर दिए जाएंगे। फिर आपको ये क्लियर हो जाएगा कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट है या रिजेक्ट। लेकिन मैं आप सभी को एक चीज और बता देना चाहता हूं कि बहुत सारे बच्चे टेंशन में हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट ना हो, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि आपको बता दें मोस्ट ऑफ कैंडिडेट के एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट ही होते हैं और बाकी का रिजेक्ट होने के बहुत कम चांसेस रहते हैं। जिस बच्चे ने फीस इनकम्प्लीट वगैरह कर दी है या कुछ भी गलत डिटेल्स भर दी है, बिल्कुल ही गलत तरीके से फॉर्म को फिलअप किया है, केवल उन्हीं का फॉर्म रिजेक्ट होगा, बाकी का किसी का भी फॉर्म रिजेक्ट नहीं होने वाला है। तो अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो बेफिक्र होकर जिस तरीके से तैयारी कर रहे हैं करते रहिए, वो आपके लिए बेटर है। उम्मीद है कि ये जो चीजें हैं वो क्लियर हो गई होंगी, क्योंकि आपके बहुत ज्यादा कमेंट मैसेज आ रहे थे कि सर ये बता दो कि कब से होगा एग्जामिनेशन डेट। इसकी बिल्कुल क्लियर ही है कि 8 जनवरी से एग्जामिनेशन होगा, जो कि 7 मार्च 2025 तक आपका एग्जामिनेशन चलेगा। ये सारी चीजें हैं। बाकी का इसका एग्जामिनेशन थोड़ा आगे जा सकता है क्योंकि शेड्यूल्स में यहाँ पे चेंजेस हुए हैं, लेकिन यहाँ के शेड्यूल में देखेंगे तो जनवरी का कहीं पर भी जिक्र नहीं है, जबकि इसका जो एग्जामिनेशन है वो जनवरी में ही स्टार्ट होना है। तो सभी लोग तैयारी करते रहिए। इस बार आपको हर हाल में आरपीएफ में एक सीट कंफर्म करनी है, तो इसके लिए जी तोड़ आपको मेहनत करनी पड़ेगी। उम्मीद है चीजें क्लियर हो गई होंगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।